हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel studywitharvind में। प्रतिदिन की तरह आज हम फिर से आज की दूसरी क्लास है जिसमें हम फिर से पंद्रह क्वेश्चन हल करवाएंगे और आपकी आगामी परीक्षाओं में आने वाले प्रश्न साबित होंगे। तो प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और आप सभी लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और अपना प्यार देते रहें, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, सॉरी पहला प्रश्न है, हेड शीर्षक के अंतर्गत टेराकोटा श्रृंखला मूर्ति शिल्प किसने बनाए हैं? जो हेड शीर्षक के अंतर्गत टेराकोटा श्रृंखला मूर्ति शिल्प हैं उसे किसने बनाए हैं? A D P Roy Chowdhury, B Ramkinkar Baij, C Himmat Shah, D Mrinalini Mukherjee. तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी हेड शीर्षक के अंतर्गत जो टेराकोटा श्रृंखला मूर्ति शिल्प है उसे हिम्मत शाह ने बनाए हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, किस कलाकार को डायरी लिखने का बड़ा शौक था? वह कौन सा कलाकार है जिसे डायरी लिखने का बड़ा शौक था? Option A Pradosh Das Gupta, B Nasreen Mohammadi, C Bhupen Khakhar, D Vivan Sundaram. तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी नसरीन मोहम्मदी को डायरी लिखने का बड़ा शौक था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, समकालीन घटनाओं पर धारदार कार्टून बनाने के लिए मशहूर हैं। तो वह कौन सा कलाकार है जो समकालीन घटनाओं पर धारदार कार्टून बनाने के लिए मशहूर है? ऑप्शन वन है विवान सुंदरम, बी है गोगी पाल, Gogi Sarojpal, C Amba Sanyal, D Shekhar Gurera. Question number three का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी शेखर गुरेरा जो हैं समकालीन घटनाओं पर धारदार कार्टून बनाने के लिए मशहूर हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, एकला चलो रे, एकला चलो रे इंदिरा गांधी उन्नीस सौ पचासी जल रंग के चित्रकार हैं। जो एकला चलो रे इंदिरा गांधी उन्नीस सौ पचासी जो शीर्षक है जल रंग माध्यम में बनाया गया है उसके चित्रकार कौन है? Option A S H Raza, B M F Husain, C Ram Kumar, D K S Kulkarni. तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी एम एफ हुसैन द्वारा यह चित्र चित्रित किया गया है जिसका शीर्षक था एकला चलो रे, जिसमें इंदिरा गांधी जी का चित्र है और उन्नीस सौ पचासी में एटीन नाइनटीन एट्टी फाइव में बनाया गया है जल रंग माध्यम से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, आगरा का वह मकबरा जिसे जहांगीर की बेगम नूरजहां ने सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में अपने पिता मिर्जा गयास बेग की स्मृति में बनवाया था। तो आगरा का वह मकबरा जिसे जहांगीर की बेगम नूरजहां ने सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में अपने पिता मिर्जा गयास बेगम गयास बेग की स्मृति में बनाया था। ऑप्शन ए एतमादुद्दौला का मकबरा, बी अकबर का मकबरा, सी ताजमहल, डी कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी एतमादुद्दौला का मकबरा है।
उसका नाम एतमादुद्दौला का मकबरा। अगला प्रश्न है, भारत में एक्रेलिक रंगों का बहुलता से प्रयोग करने वाले कलाकार थे। भारत में एक्रेलिक रंगों का बहुलता से प्रयोग करने वाले कलाकार कौन थे? Option A Krishna Khanna, B M F F N Souza, C Raja Ravi Varma, D S H Raza. Question number six का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी एफ एन सूजा जो हैं या फ्रांसिस न्यूटन सूजा हैं इनका पूरा नाम, और यह बहुलता से यानी ज़्यादा से ज़्यादा एक्रेलिक रंगों का प्रयोग करते थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, जसरोटा के राजा जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि चित्र को किस चित्रकार ने बनाया था? जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि के चित्र को छवि चित्र को किस चित्रकार ने बनाया था? Option A Nihal Chand, B Maularam, C Manku, D Nain Sukh. Question number seven का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि चित्र को नैन सुख ने चित्रित किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, वह दादावादी व अति यथार्थवादी कलाकार जिसने फ्रंताज, ग्रेताज व कोलाज में प्रयोग किए हैं। Option A Picasso, B Max Ernst, C Degas, D Matisse. तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैक्स अर्नस्ट जो हैं यह दादावादी अति यथार्थवादी कलाकार हैं और इन्होंने फ्रोंताज, ग्रेताज व कोलाज में प्रयोग किए हैं। अगला प्रश्न है, कला जगत का जेंटलमैन आर्टिस्ट किसे कहा जाता है? कला जगत का जेंटलमैन आर्टिस्ट किसे कहा जाता है? Option A M F Husain को, बी रामकुमार को, सी जहांगीर सवावाला, डी राजा रवि वर्मा को। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी जहांगीर सवावाला को कला जगत का जेंटलमैन आर्टिस्ट कहते हैं, कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्णयुग कहा है? Option A V A Smith, B J N Sarkar, C A L Srivastava, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी ए एल श्रीवास्तव ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, सेरीग्राफी शब्द निम्नलिखित में से किस प्रकार की छपाई के लिए प्रयुक्त होता है? Option A letter press, B gravure printing, C silk screen, D lithography. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी सिल्क स्क्रीन छपाई के लिए सेरीग्राफी शब्द प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? Option A Akbar, B Aurangzeb, C Shahjahan, D Jahangir. Question number twelve का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या तेरह, बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा किसने बनवाया था? Option A Humayun, B Shahjahan, C Akbar द्वितीय, सी अकबर द्वितीय, डी औरंगजेब। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगर क्वेश्चन पूछ लिया कि बीबी का मकबरा किस राज्य में स्थित है तो महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, औरंगजेब ने बीबी का मकबरा बनवाया था। अगला प्रश्न है, फिलिप्पो तोमासो मारिनेत्ती कौन था? फिलिप्पो तोमारो मारिनेत्ती कौन था? ऑप्शन ए भविष्यवाद का घोषणा पत्र निर्माता, बी घनवाद का घोषणा पत्र निर्माता, सी भाववाद का घोषणा पत्र निर्माता, डी अभिव्यंजनावाद का घोषणा पत्र निर्माता। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी भविष्यवाद के का घोषणा पत्र निर्माता थे फिलिप्पो फिलिप्पो तोमासो मारिनेत्ती जो है वह भविष्यवाद के घोषणा पत्र के निर्माता हैं। अगला प्रश्न है और, और इस श्रृंखला का आखिरी प्रश्न, लखनऊ के इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया था? लखनऊ के इमामबाड़ा का निर्माण किसने करवाया था? Option A Irwin, B Nawab Ashfaquddaula, C Muhammad Tughlaq, D Firoz Tughlaq. Question number fifteen का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नवाब अशफाकुद्दौला जो है लखनऊ के इमामबाड़े का निर्माण करवाया था। तो यह थी आज की प्रश्नावली। कैसी लगी आप सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहें। Thanks for watching this video.